दोस्तों, आप सभी का फिर से मैं स्वागत करता हूं अपने चैनल lts में। आज हम इंडियन रेलवे finance कॉरपोरेशन के बारे में बात करेंगे। प्रत्येक वीडियो में बहुत सारे कमेंट्स आए कि IRFC के बारे में सर बताएं। देखिए, हो सकता है कि बहुत सारे लोगों को शायद ना पता हो, क्योंकि IRFC पे ऑलरेडी मैंने वीडियोस बनाए हैं और मेरा क्या पॉइंट ऑफ व्यू था मैंने कह दिया था। जब IPO आने से पहले मैंने उस कंपनी के बारे में आप लोगों से चर्चा की थी। देखिए, हमेशा जैसा कि मैं कहता हूँ कि एक आपके पास पोर्टफोलियो होना चाहिए, एक डिविडेंड फोकस करते हुए, और एक होना चाहिए ग्रोथ को फोकस करते हुए। मान लीजिए कि अगर आप पैसा निवेश करते हैं तो उसका जो है आपको कैपिटल गेन का लाभ मिले, साथ ही साथ आपको एक रेगुलर इनकम के लिए आपको डिविडेंड पोर्टफोलियो बनाना पड़ेगा। और डिविडेंड पोर्टफोलियो के लिए मैंने इस स्टॉक को सजेस्ट किया था कि आपको इस बात पे ध्यान नहीं देना है कि शेयर में कितनी गिरावट है या नहीं है, बजाय आपको ये ध्यान देना है कि आपको अगर सही वैल्यूएशन पे मिल रहा है, अगर इसका बिजनेस अच्छा है और लॉन्ग रन पे चलता रहेगा तो बिंदास होके आप जो है जितनी आपकी क्षमता हो, अब ऐसा नहीं कि सारा पैसा डाल दें, आपको सोचना है कि आपको चार पाँच साल तक ऐसी कंपनियों को जो है और अलग-अलग चिन्हित कर लीजिए और थोड़ी-थोड़ी क्वांटिटी हर गिरावट पे लेते जाइए, जैसा कि इसमें गिरावट चल रही है। अब देखिए, मल्टी बैगर बन जाए, ज़्यादातर लोग इसी मकसद से लिए होंगे, तो वो आपकी किस्मत है, अच्छी बात है। कोई बड़ा प्लेयर इसमें पैसा डालेगा, बड़े-बड़े फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन, एफ I Is वगैरह अगर इसमें अच्छी खासी खरीदारी करेंगे तो डेफिनेटली मल्टी बैगर भी बन सकता है। लेकिन फिर भी कंपनी कमाती है और आपको जो है अच्छा डिविडेंड पे करती रहे, क्योंकि डिविडेंड रिसेंटली अभी इसने पे किया है, वो भी हम देख लेंगे। देखिए, पच्चीस रुपये और छब्बीस रुपये के प्राइस बैंड पे इसका IPO आया था अट्ठारह जनवरी को और इसकी लिस्टिंग हुई थी उनतीस जनवरी को, ठीक है। तो आप देखेंगे जनवरी, फरवरी, मार्च, अप्रैल चौथा महीना चल रहा है और पाँच सौ पचहत्तर का एक लॉट था, यानी कि एक लॉट में आपको पाँच सौ पचहत्तर शेयर्स आपको मिले होंगे। वर्तमान जो इसकी market कैप है अगर आप देखेंगे अट्ठाईस हज़ार नौ सौ सैंतालीस करोड़ की है। स्टॉक का जो प्राइस टू अर्निंग रेशियो निकल के आ रहा है वो सेवन पॉइंट एट फोर परसेंट, जो कि बहुत ही चीप है। बुक वैल्यू तेईस की है, तो यानी बुक वैल्यू से कहीं ना कहीं नीचे जो है स्टॉक प्राइस ट्रेड कर रहा है। अगर आप देखेंगे तो बाईस रुपये का स्टॉक प्राइस है और बुक वैल्यू इसकी तेईस रुपये की है, यानी जो कंपनी की पर शेयर वर्थ निकल के आ रही है वो ज़्यादा निकल के आ रही है। आर ओ सी देखिए फाइव पॉइंट नाइन थ्री है, आर ओ ई इसका थर्टीन परसेंट, डिविडेंड यील्ड है फोर पॉइंट सेवन फोर परसेंट, मतलब आपको इतना आपके पैसे का रिटर्न दिया है इसने आपको डिविडेंड के रूप में, लाभांश के रूप में, जो कि आपके कैश आपके खाते में इसने भेजा है। एक रुपये पाँच पैसे पर शेयर के हिसाब से इसने अभी डिविडेंड दिया था, जिसके पास जो क्वांटिटी रही होगी उसको मिले हैं। और दस रुपये की फेस वैल्यू है। हाई लो अगर आप देखेंगे तो छब्बीस रुपये सत्तर पैसे का हाई बना चुका है और लो जा चुका है इक्कीस रुपये नब्बे पैसे के आसपास, ठीक है। अब बहुत सारे लोग इस ख्वाहिश में होंगे कि ये चढ़ता क्यों नहीं जबकि बुल रन है। बात सही है आपकी। देखिए market का माहौल तो अच्छा है, सारी कंपनियां जो जिनकी लिस्टिंग हुई है आप देखेंगे रेलटेल ही वो भी काफ़ी अच्छा खासा जो है उसको लिस्टिंग गेन मिला था।
परंतु इस कंपनी में आपको नहीं मिल पाया। इसी तरीके से अगर आप नोटिस करेंगे, रेल की एक और कंपनी लिस्ट हुई थी कुछ साल पहले आरवीएनएल की, जो कि आरवीएनएल को भी ये फंडिंग करती है, उसके जो कामकाज के लिए जो finance की ज़रूरत पड़ती है ये कंपनी देती है, तो आरवीएनएल को भी ये finance करती है। और आरवीएनएल का भी अगर देखें उन्नीस रुपये के आसपास उसकी लिस्टिंग हुई थी और आज की डेट में वो उनतीस रुपये का भले ही है, लेकिन अगर लॉकडाउन में जब गिरावट हुई थी पिछले वर्ष तो वो दस रुपये तक के आसपास पहुंच गया था। तो होता क्या है कि अगर आपको अपॉर्चुनिटी मिलती है ऐसी कंपनियों में तो इकट्ठा करें क्वांटिटी, क्योंकि बूंद बूंद से जैसा कि हमने कहा कि घड़ा ही नहीं भरता बल्कि तालाब या सागर भी भर जाता है। तो ये शुरू से मैं कहता आ रहा हूँ कि ये डिविडेंड कैटेगरी में मैंने खुद रखा हुआ है। तो देखिए जिनके ऑपरेशन मान लीजिए लीजिंग, इनका लीज पे देना, और लेंडिंग यानी कि उधार देना, और बोरोविंग यानी कि अनेक माध्यमों से पैसा उठाते हैं, डिबेंचर्स हो गए, बॉन्ड्स हो गए, इन सब माध्यमों से फॉरेन के। इस तरीके से अगर आप कुछ फाइनेंशियल मान लीजिए 2017, 18, 19, 20 के 4-5 सालों के देखेंगे तो देखिए इसका लगातार रेवेन्यू आ रहा है, रेवेन्यू में कंसिस्टेंट ग्रोथ है। अगर प्रॉफिट नीचे देखते हैं ब्लू डार्क में तो आप देखिए प्रॉफिट भी अच्छा खासा निकल के आ रहा है। चलिए हम ग्रोथ वाइज भी देख ही लेते हैं। देखिए रेवेन्यू में अगर हम देखते हैं 2017 में तो 20% ज़्यादा की ग्रोथ थी और प्रॉफिट में भी करीब 10% की ग्रोथ थी ईयर ऑन ईयर। और देखते हैं अगर 2017-18 में तो अगेन रेवेन्यू में कम से कम पौने तीन परसेंट की ग्रोथ है और 120% का प्रॉफिट में जंप है। इस तरीके से अगर आप फाइनेंशियल ईयर 2018-19 में देखते हैं तो रेवेन्यू में अगेन यहाँ पे जो है 20% ज़्यादा की जो जंप है और प्रॉफिट में करीब पौने दस परसेंट की जंप है। और अगर आप फाइनेंशियल ईयर 2019-20 में देखते हैं तो रेवेन्यू में अगेन यहाँ पे करीब 24% ज़्यादा की जंप है और प्रॉफिट में यहाँ पे तिरसठ परसेंट से ज़्यादा की जो है यहाँ पे जंप दिखाई दे रही है। तो देखिए प्रत्येक साल इसमें जो है प्रॉफिट ज़बरदस्त निकल के आ रहा है, रेवेन्यू भी इनका बढ़ता जा रहा है। तो कंपनी बढ़िया है, कंपनी कमाऊ है। तो गवर्नमेंट है इसके बैकअप में, प्रमोटर वाइज अगर देखें बिजनेस मॉडल भी रेलवे को finance करती है, जितने भी प्रोजेक्ट्स हैं अच्छी कंपनी है। और इसमें यही जैसा कि मैंने शुरू में कहा कि प्रत्येक गिरावट में आप जो है धीरे धीरे भरते जाएँ और डिविडेंड को ही फोकस करें और मल्टी बैगर बन जाए, आपका पैसा दोगुना हो जाए, तीन गुना हो जाए, चार गुना हो जाए, वो आपकी किस्मत। तो वो कुछ भी नहीं कहा जा सकता stock market पे कौन कब शेयर कौन सा भागना शुरू कर दे। कि आप लोग सभी चिंतित हैं IRFC के बारे में, तो यही कहना चाहूँगा कि इसको जो है जैसे REC हो गया, PFC power finance corporation हो गया, कोल इंडिया हो गया, उसी कैटेगरी में इसको भी रखिए PSU, क्योंकि अच्छा डिविडेंड वो भी अच्छी कंपनियाँ देती। और इसी तरीके से ये कंपनी मुझे लगता है अच्छा डिविडेंड भी पे करती है और आपको प्राइस अप्रिसिएशन भी मिल सकता है, डिपेंड है। जनवरी तक जो इसकी स्थिति है, प्रमोटर्स की होल्डिंग है 86.36%, जो कि इनको 75 करना ही पड़ेगा, तो और भी जो है शेयर्स का फ्लो बढ़ेगा। और म्यूचुअल फंड से इसमें 2.81% अच्छे खासे हैं, DIIs भी इसमें हैं और FIIs भी इसमें अगर देखते हैं 2.23% है और रिटेल हम आप जैसे लोग भी 8.30% हैं। तो इसमें मैं दोस्तों यही कहूँगा कि आप अगर आप बड़ी आशा लगा रहे हैं, बहुत उम्मीद लगा रहे हैं, तो ये अच्छी बात है। आपको लॉस भी हो ही रहा है जब से आप मान लीजिए आपने आईपीओ में आवेदन किया होगा, आपको सिर्फ डिविडेंड तो मिला है, लेकिन आपको जो है प्राइस का अप्रिसिएशन नहीं मिला क्योंकि आपके पोर्टफोलियो में लाल का निशान दिख रहा होगा। तो मैं समझ सकता हूँ। आप लक्ष्य ये रख लीजिए कि चार पाँच साल, छः साल, सात साल में आप हर महीने जो भी आपकी सेविंग हो उसका कुछ प्रतिशत हिस्सा आप dividend stock को फोकस करते हुए इस कंपनी में थोड़ा-थोड़ा खरीदते जाएं। तो मुझे लगता है एक टाइम के बाद आपको जो है, क्योंकि छोटी प्राइस का स्टॉक है, हो सकता है कि आपके पास एक समय में बहुत बड़ी क्वांटिटी हो जाए IRFC की। मतलब अभी इसकी फेस वैल्यू भी दस की है, तो हो सकता है कि कभी भविष्य में अगर स्प्लिट हुई इन फ्यूचर, कभी आठ दस साल बाद, बीस साल बाद, तो आपके पास बहुत ज़्यादा क्वांटिटी हो जाएगी। और मान लीजिए प्राइस अप्रिसिएशन होता है तो, तो ठीक है, अदरवाइज़ आपको डिविडेंड अच्छा मिलता रहेगा, क्योंकि पीएसयू कंपनीज डिविडेंड अच्छा दे ही रही हैं। आप देख सकते हैं गवर्नमेंट प्रमोटर रहती तो उनको खुद चाहिए होता है। ये देखिए, इसने जो डिविडेंड पे किया था, इसने सत्रह फरवरी को एक रुपये पाँच पैसे पर शेयर के हिसाब से डिविडेंड दिया था। तो इसमें घबराने वाली बात नहीं है, कंपनी बेकार हो जाएगी या डिफ़ॉल्ट हो जाएगी ऐसा कुछ नहीं है। गवर्नमेंट है इसके बैकअप में। और रेलवे का विस्तार तो आप देख ही रहे हैं, रेल में कितना कामकाज होता रहता है, कभी पुल बनना है, कभी इलेक्ट्रिफिकेशन करनी है, रेलवे में कभी टेक्नोलॉजी को लेके विस्तार है, कभी इंफ्रास्ट्रक्चर को लेके बढ़ावा है, कभी बुलेट ट्रेन बनने वाली है, कभी रेल लाइन बिछली है, कभी पुल बनने हैं, कहीं पुराने पुल ढह गए हैं तो उनको नए बनाने हैं। तो इस तरीके का कामकाज चलता रहेगा। तो यही कंपनी जो है finance करती है, तो इनका कामकाज अच्छा चलता रहेगा, इसमें कोई चिंता करने वाली बात नहीं। आशा है कि आप समझ गए मेरा जो पॉइंट ऑफ व्यू है, तो मैंने इसको डिविडेंड के रूप में चुना है। दोस्तों आप हमारे प्लेलिस्ट में भी विजिट कर सकते हैं। यहाँ पे देखिए जैसे डिविडेंड स्टॉक्स हो गए, शेयर पोर्टफोलियोज़ हो गए, यहाँ पे अलग-अलग तरीके से शेयर पोर्टफोलियोज़ हैं। लाखों नए निवेशकों के लिए शेयर बाज़ार का बेसिक ज्ञान, जो लोग जो बिगनर हैं, जिनको बहुत ज़्यादा नहीं पता है कि पी रेशियो या किस तरीके से किस स्टॉक या कंपनी की वैल्यूएशन निकालते हैं, वो भी आप यहाँ पे देख सकते हैं। और इस तरीके से हमने कुछ स्मॉल केसेस बनाए हैं, स्मॉल केसेस के अलग-अलग पोर्टफोलियोज़ हैं, उसको भी आप देख सकते हैं, उनकी परफॉर्मेंस भी बताई है। कुछ काफ़ी मोटिवेशनल वीडियोस भी हैं शेयर बाज़ार को लेके, और एसजीबी यानी सॉवरेन गोल्ड बॉन्ड क्या है, ये सारी चीज़ें आप जान सकते हैं। तो ज़रूर वीडियोस में और प्लेलिस्ट में आप विजिट किया कीजिएगा। Thank you दोस्तों।